Hello dear student, welcome to our channel iPaper classes. मैं आज आपको रीजनिंग का, आज फिर से मैं आपको रीजनिंग का प्रीवियस ईयर पेपर कराने जा रही हूँ। ये भी आर्मी का, आर्मी का ही पेपर है, ठीक है। ट्रेड्समैन मेट के लिए आपकी जो वैकेंसीज हैं उनके लिए हम करा रहे हैं। तो चलिए क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर वन देखेंगे, आपकी स्क्रीन पर है। The given Venn diagram show the favourite subject of student of high school. ठीक है, the rectangle represent physics, the circle represent English and the triangle represent mathematics. Study the diagram, answer given questions. ठीक है, उसने बोला एक हाई एक क्लास है, मतलब जो भी है वेन डायग्राम के थ्रू उसने हमें बताया है कि हाई स्कूल है, उसमें क्या रेक्टेंगल किसको रिप्रेजेंट करते हैं, मैम फिजिक्स को। तो इसमें जरा रेक्टेंगल देखेंगे, ये रेक्टेंगल है, ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, फिजिक्स को, सॉरी फिजिक्स को। ठीक है, सर्कल, सर्कल किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, सर्कल रिप्रेजेंट इंग्लिश, ये इंग्लिश को रिप्रेजेंट कर रहा है। ठीक है, ट्रायंगल, ट्रायंगल किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, मैम मैथ्स को। ठीक है, ये मैथ्स को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो अब उसने इस डायग्राम के थ्रू हमें ये बता दिया है कि रेक्टेंगल किस, किसको डिनोट करता है, किस सब्जेक्ट के बच्चों को डिनोट करता है, इंग्लिश किस सब्जेक्ट के बच्चों को डिनोट करता है, और मैथ्स। हाउ मेनी, अब इसके ये क्वेश्चंस हैं, ठीक है। How many student like all three subjects, तीनों सब्जेक्ट को ऐसे कितने बच्चे हैं जो तीनों सब्जेक्ट्स को पसंद करते हैं, ये रे कितने विषय, कितने छात्र ऐसे हैं सभी तीनों विषय को पसंद करते हैं। तो अगर देखिए 27 बिल्कुल सिंगल है तो ये मैम इंग्लिश को, ओनली इंग्लिश को पसंद करते हैं। 21 ये ओनली फिजिक्स को पसंद कर रहे हैं। 24 ये ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो केवल मैथ्स को ही पसंद कर रहे हैं। 19 देखेंगे जरा, ये कॉमन सेक्शन लग रहा है मैथ्स का और इंग्लिश का, तो 19 स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो मैथ्स को और इंग्लिश को पसंद कर रहे हैं। 18 स्टूडेंट्स ऐसे हैं किसको, इंग्लिश को और फिजिक्स को पसंद कर रहे हैं। 9 स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो मैथ्स और फिजिक्स को पसंद कर रहे हैं, और 11 स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो कॉमन है तीनों सब्जेक्ट्स के लिए, इंग्लिश के लिए भी, मैथ्स के लिए भी और फिजिक्स के लिए भी, तीनों में कॉमन है 11, तो ऑप्शन नंबर सी 11। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 32 की तरफ चलते हैं। How many students like both physics and mathematics. अभी मैंने आपको बताया फिजिक्स एंड मैथमेटिक्स के कितने स्टूडेंट्स हैं, बट, बट not English, लेकिन वो इंग्लिश को पसंद नहीं करते हैं, किसको, फिजिक्स को और मैथ्स को पसंद करते हैं। मैम 9 फिजिक्स को और मैथ्स को पसंद कर रहे हैं, ऑप्शन में है, यस मैम है option number C.
चलिए question number thirty three, how many students like only one of given subject? ऐसे कितने स्टूडेंट्स हैं जो केवल किसको पसंद कर रहे हैं? केवल एक सब्जेक्ट को, केवल एक सब्जेक्ट को। देखेंगे जरा मैम, ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन केवल फिजिक्स को पसंद कर रहे हैं, ट्वेंटी फोर केवल मैथ्स को पसंद कर रहे हैं, ट्वेंटी सेवन किसको पसंद कर रहे हैं? केवल इंग्लिश को पसंद कर रहे हैं। ठीक है, सात चार ग्यारह और एक बारह, दो दो चार और दो छह और एक सात। मैम सेवेंटी टू स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो सिर्फ सिंगल सिंगल सब्जेक्ट को पसंद कर रहे हैं, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है स्टूडेंट्स, चलिए question number thirty four, how many students like at least two of the given subject? कितने विद्यार्थी ऐसे हैं जो दिए गए हैं विषय में कम से कम, कम से कम वो दो सब्जेक्ट तो होने ही होने चाहिए। ठीक है, अब, अब ज्यादा से ज्यादा उसमें तीन भी हो सकते हैं, चार भी, हमें ज्यादा से ज्यादा नहीं बताया उसने, कम से कम बताया कि दो तो होने ही होने चाहिए। अब ज्यादा से ज्यादा तीन भी हो, चार भी हो, पांच भी हो, चलेगा, बट हमारे पास तो उसने स्पेसिफाई किया हुआ है कि तीन ही है। तो चलिए जरा देखते हैं कितने विद्यार्थी ऐसे हैं जो कम से कम दो सब्जेक्ट्स को पसंद करते हो। तो मैंने आपको बताया था कम से कम ये दो कॉमन सेक्शन है, एटीन ये पसंद कर रहे हैं, कम से कम दो तो हैं। ठीक है, और कम से कम दो हो, ज्यादा से ज्यादा उसने हमें नहीं बताया तो हम इलेवन को भी लेंगे। हम तीन को, अगर इसमें चार पार्ट होते तो चारों का जो कॉमन सेक्शन था हम वो भी ले सकते थे। ठीक है, नाइनटीन ही, नाइनटीन ये भी कॉमन है। ठीक है, और यहाँ पे नाइन, नाइन भी कॉमन है। ठीक है, अब हम इनको ऐड करेंगे तो कितना होगा, नौ और एक दस, अठारह, अठारह और नौ कितने मैम सत्ताईस। ठीक है, टू कैरी, ओके, एक दो तीन और दो पांच, तो फिफ्टी सेवन ऑप्शन में है, जरा देख लेते हैं। Question number one thirty four, fifty seven, option number B आपकी स्क्रीन पर है, देख सकते हैं। कुछ टफ नहीं है, बहुत ही इजी क्वेश्चंस हैं। ये आपका वेन डायग्राम, वेन डायग्राम का क्वेश्चन कह सकते हैं कि आप ये सिटिंग अरेंजमेंट टॉपिक्स है ये क्वेश्चन देख, देख रहे हैं आप। सिक्स बिल्डिंग है, L M N X Y Z are in a circle, एक सर्कल में छह, छह बिल्डिंग्स को बनाया हुआ है। यहाँ पे देख लेंगे जरा, ठीक है, एक सर्कल में छह बिल्डिंग को बनाया हुआ है। फेसिंग द सेंटर, उनका जो फेस है वो सेंटर की तरफ है। और कितनी बिल्डिंग्स हैं? सिक्स बिल्डिंग्स हैं मैम। ठीक है, चलिए हम अब इसका कोई क्लू देखते हैं। Each building is exactly opposite one, और जो उसमें सिक्स बिल्डिंग है वो जो सेट की हुई है उनका फेस की मतलब सेंटर की तरफ फेस है, बट एक दूसरे के अपोजिट बैठे हैं वो। But sorry, building is not immediately next to either building M और एक्स। उसने क्या बोला है, चलो हिंदी में भी बता देती हूँ। प्रत्येक इमारत दूसरे के बिल्कुल विपरीत हैं, जैसे मैंने आपको बताया कि वो एग्जैक्टली अपोजिट बैठे हैं। बिल्डिंग एक्स बिल्डिंग एम या बिल्डिंग जेड के ठीक बगल में नहीं है। हमें यहाँ से कोई क्लू नहीं मिला है। जो बिल्डिंग एक्स है, बिल्डिंग एक्स के बगल में ना तो क्या है, ना तो एम है और ना ही जेड है। ठीक है, बिल्डिंग एक्स के बगल में ना तो जेड है और ना ही एम है, हमें कोई क्लू नहीं मिला है। तो जरा देखेंगे कहाँ पे दे हम, तो building M is to building Y immediately right. उसने बोला बिल्डिंग एम का निर्माण बिल्डिंग वाई के ठीक राइट तरफ है, ये दाई राइट होता है स्टूडेंट्स। ठीक है, जो बिल्डिंग एम का निर्माण हुआ है वाई के ठीक राइट में है। तो चलिए, जो बिल्डिंग एम का निर्माण है वो वाई के ठीक राइट में, वाई का ये राइट हो गया, यस मैम हो गया बिल्कुल। ठीक है, बिल्डिंग एन एम के अपोजिट है, ठीक विपरीत है, ये देखेंगे जरा, ठीक विपरीत है। Building N is exactly opposite building M, जो एम के अपोजिट है वो कौन सी बिल्डिंग है, एन। ठीक है, अब एम तो ये है, इसका वाई का अपोजिट ये होगा, इसका अपोजिट ये होने वाला है और एम का अपोजिट एन। ठीक है, समझ आ रहा है। बिल्डिंग एल जो कि बिल्डिंग एक्स के ठीक विपरीत है, बिल्डिंग एल जो एक्स के ठीक विपरीत है, बट हमें उसने यहाँ पे एक कंडीशन दी हुई है स्टूडेंट्स, जो एक्स के पास में हम क्या नहीं ले सकते, ना तो हम एम को ले सकते हैं और ना ही हम जेड को ले सकते हैं। तो यहाँ पे हम एक्स तो ले नहीं सकते, ना ही हम यहाँ जेड ले सकते हैं। और उसने बोला है बिल्डिंग एल जो कि बिल्डिंग एक्स के ठीक विपरीत है। तो मैं यहाँ पे, यहाँ पे मैं एक्स, सॉरी, मैं यहाँ पे एम और जेड को तो नहीं ले सकती क्योंकि यहाँ पे उसने हमें कंडीशन दिया। तो क्या मैं यहाँ एल को ले सकती हूँ, और एल के अपोजिट उसने क्या दिया है, जो बिल्डिंग एल है वो एक्स के बिल्कुल अपोजिट है। यस मैम है, बिल्कुल है। तो अब पांच लोग तो सेट हो गए, अब कौन बचा हुआ है, जेड बचा हुआ है, जेड यहाँ आ जाएगा। हमारी कंडीशन भी अप्लाई होगी। उसने जो हमें एक मतलब फंसाने वाला पॉइंट दिया हुआ था यहाँ पे कि एक्स के पास में ना तो एम होना चाहिए ना ही जेड होना चाहिए, वो हमारी कंडीशन फॉलो हो रही है। अब जरा देखते हैं इसका क्वेश्चन, इसने पूछा क्या है क्वेश्चन में, कौन से बिल्डिंग जेड के ठीक राइट में। अब जेड के ठीक राइट में कौन है, जेड का, जेड का राइट ये होने वाला है, अगर उसका फेस सेंटर की तरफ है तो जेड का फेस ये होने वाला है। Ma'am option N, option number D. समझ आया? नहीं आया तो आप वीडियो को दोबारा देखेंगे और अगेन समझेंगे। ओके, और यहाँ पे उसने क्लू भी दिया हुआ है जो, अम, यहाँ पे देखेंगे बिल्डिंग एल जो कि, जो कि बिल्डिंग एक्स के ठीक विपरीत है, और जो जेड के ठीक राइट में, जो मतलब कि ठीक राइट में बिल्डिंग जेड है, उसने यहाँ पे दिया हुआ है एल के जो राइट में है वो जेड है, यहाँ पे दिया हुआ है उसने क्लू। ठीक है, चलिए क्वेश्चन 136 की तरफ चलते हैं। सेम क्वेश्चन है, तीनों दिन से मैं आपको सेम क्वेश्चंस करा रही हूँ, बिल्कुल एज it is देख सकते हैं। Which word can not be formed, use letter of the given words only as a many times each word appear in the words. लेकिन इसने यहाँ पे एक बात बोली है कि एक वर्ड जो दोबारा, एक बार, एक बार वर्ड का यूज हो चुका है वो दोबारा नहीं आएगा। ठीक है, और ऐसा इनमें होता है क्वेश्चंस में। उसने एक वर्ड दिया है फॉर्मिडेबल, अब इसके चार, चार ऑप्शन है, अब इनमें से बताने हम कौन सा वर्ड नहीं बना सकते। तो एफ यस मैम बिल्कुल है, ई बिल्कुल है, ए बिल्कुल है, बी यस मैम, एल, लेकिन यहाँ पे क्या उसने डबल ई दे दिया। ठीक है, डबल ई नहीं है तो हम ये वाला वर्ड उसने पहले ही स्पेसिफाई कर दिया है, the word only as many times each word appear in the word. हम इसमें जो एक बार, एक बार वर्ड यूज हो गया है, मैं आपको आसान सी लैंग्वेज में बता देती हूँ, उसको दोबारा नहीं, सिर्फ यहाँ पे अगर दो ई इस वर्ड में दिए होते तो हम इसको फॉलो कर सकते थे, बट अब नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ पे एक ही वर्ड दिया हुआ है, एक ही ई दिया हुआ है। अब नेक्स्ट चेक कर लेते हैं, एम यस मैम है, ए बिल्कुल है, ये रहा, आर बिल्कुल है, एक ही है, एल बिल्कुल है, ई ये भी फॉलो हो रहा है, but F F R yes, A yes ma'am है, ये रहा, एम बिल्कुल है, ये रहा, ई बिल्कुल है, डी, सिंगल सिंगल वर्ड्स आ रहे हैं, बी यस मैम ये रहा, R O M M I D E, single single words, but fable ये इसमें डबल ई आ रहा है। ठीक है, तो इसको हम नहीं ले सकते, तो ऑप्शन नंबर ए होगा।
क्वेश्चन नंबर 137 की तरफ चलते हैं। इसमें क्या है जरा देखेंगे, कुछ भी नहीं है। If in a certain coded language, एक कोड में कैच को is written 31835 लिखा हुआ, मैच को is written as 61835 लिखा हुआ, एंड मिनट को written as 624987, then how will teach be written in the, in, sorry, in that language. तो हम टीच को इस लैंग्वेज में कैसे लिख सकते हैं? कुछ भी नहीं है, सिर्फ हमें प्लेस को लिखना है। टी को क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, ऑलरेडी हमें वर्ड्स दिए हुए हैं, तो हमें कुछ तो करनी ना इसमें ऐड ना हमें प्लेस वैल्यू लिखना है, कुछ भी नहीं, बहुत इजी है। और ये आपके स्कोरिंग होते हैं, ठीक है बच्चों। अगर आप ऐसे क्वेश्चंस भी एग्जाम में छोड़ के आएंगे तो फिर, अ, भाई कड़वा सच समझे कैसा भी समझे, आपको कोई सिलेक्शन नहीं दिला सकता, ठीक है। टी को जरा देखेंगे, यहाँ पे टी दिया हुआ है एट, एट से शुरू हो रहा है, तो option A and B eliminate हो गए, ठीक है। ई, ई देखेंगे जरा, यहाँ पे सेवन लिखा हुआ है, यस मैम, अभी तो दोनों ही चल रहे हैं। ए को देखेंगे, ए वन, ठीक है। अब ऑप्शन नंबर सी तो एलिमिनेट हो गया। सी को देखेंगे क्या लिखा हुआ है, थ्री, सी थ्री, ठीक है। एच को देखेंगे, एच को क्या लिखा हुआ है मैम, फाइव, तो ऑप्शन नंबर डी। अब इसमें मैं और क्या ही समझाऊं या कोई और ही इजी वे से क्या ही बता सकती हूँ, या बाकी टीचर्स भी आपको क्या ही बता सकते हैं। फाइंड द एनालॉग्स पेयर, ठीक है, हमें इसमें समान युग्म बताने हैं। तो जैसे ऑथर, ऑथर होते हैं वो बुक को राइट करते हैं, ऑथर बुक्स ही तो लिखते हैं, बुक्स को ही तो राइट करते हैं वो, ठीक है। अब हमें इसके जैसा पेयर ढूंढना है। तो टेलर, टेलर होता है वो निडल थोड़े ना, वो निडल थोड़ी ना बनाता है, वो तो स्टिचिंग करता है कपड़ों की। जो डॉक्टर होता है उसके पास पेशेंट आते हैं, वो पेशेंट को बनाता थोड़ा ना, राइट थोड़ा ना करता है, तो पेशेंट को वो ठीक करने का काम करता है। जो कारपेंटर होता है वो फर्नीचर बनाता है, जो का-, जिस तरीके से ऑथर बुक राइट करते हैं वैसे ही कारपेंटर फर्नीचर बनाता है। ज्वेलर्स वो क्या है, ज्वेलरी को मेड करता है, ज्वेलरी को बनाता है। जो ज्वेलर्स होता है वो गोल्ड थोड़े ना बनाता है, वो तो आभूषण बनाता है जो ज्वेलर्स होता है। तो ज्वेलर्स का गोल्ड देखने में लग रहा है कि बहुत इजी है, यूं ही हो जाएगा ज्वेलर्स, ऐसे तो हमें ये ऑप्शन भी लग रहा है, ये ऑप्शन भी लग रहा है, ये भी लग रहा है, बट थोड़ा सा कॉमन सेंस यूज करना है। टेलर का निडल नहीं हो सकता, वो निडल नहीं बनाता, वो कपड़े सिलता है, ठीक है। डॉक्टर पेशेंट को ठीक करता है, वो पेशेंट नहीं बनाता है। कारपेंटर फर्नीचर बनाता है, यस ये है। ज्वेलर गोल्ड नहीं बनाता है, वो आभूषण बनाता है, ठीक है, आर्टिकल्स बनाता है वो गोल्ड के।
क्वेश्चन नंबर 139, एक पंक्ति में, एक पंक्ति में सचिन बाएं से 11वें स्थान पर है और राज दाएं से 7वें स्थान पर है। अगर वे अपना स्थान आपस में बदल लेते हैं, रैंकिंग चैप्टर से है आपके ये, ठीक है, तीनों दिन से ही रैंकिंग चैप्टर से मतलब, अ, कोई ना कोई क्वेश्चन आ रहा है, आज भी है, और वो अपना स्थान आपस में बदल लेते हैं तो सचिन बाएं ओर से 16वें स्थान पर चला जाता है। पंक्ति में कुल कितने स्टूडेंट्स हैं? चलो जरा हम एक पंक्ति बना लेते हैं, एक पंक्ति बना लेते हैं, ठीक है। और उसने बोला है पंक्ति में सचिन बाएं से, ये लेफ्ट होता है स्टूडेंट्स और ये राइट होता है, ठीक है। पंक्ति में सचिन बाएं से 11वें स्थान पर है, ये लेफ्ट है तो उसने बाएं बोला, लेफ्ट से कहां पे 11वें स्थान पर है। कौन है? सचिन, ठीक है। फिर उसने बोला है राज राइट से 7वें स्थान पर है, राज राइट से 7वें स्थान पर है। हम यहाँ कहीं मान लेते हैं पहले ही होने वाला है राज। फिर वो क्या कहते हैं कि वो अपना आपस में स्थान चेंज कर लेते हैं, अपने अपनी जगह को आपस में इंटरचेंज कर लेते हैं। तो मैं यहाँ, यहाँ आर डैश लिख सकती हूँ, यहाँ एस डैश लिख सकती हूँ। अब आप बोलोगे कि ma'am R dash S dash क्यों लिखा, क्योंकि इन्होंने अपने जो सीट्स है वो इंटरचेंज की हैं। यहाँ पे राज आ गया है और यहाँ पे सचिन आ गया है। तो जब यहाँ पे सचिन आया है तो सचिन का जो, अ, स्थान है वो लेफ्ट से कितना हो गया है, 16वां हो गया है। जो सचिन का स्थान है वो लेफ्ट से कितना हो गया है, 16, ठीक है। अब तो ये इससे आगे जाएगा क्योंकि इसका स्थान आगे चला गया। तो अब जरा हम इनको ऐड करेंगे। यहाँ पे तो तब पहले इसने अपना स्थान इंटरचेंज किया तो यहाँ पे पहले 7, उसने अपना एंडिंग पॉइंट दिया हुआ था कि 7 पे यहाँ पे राज, अगर हम लास्ट से काउंट करते हैं तो यहाँ पे तो 16 और 7 कितने होते हैं मैम, 23। और टोटल माइनस वन मैंने आपको फॉर्मूला बताया था, 22 is correct answer, option number B. समझ आया? कुछ नहीं था, इजी है, बट उसने अपना, अ, जो अपनी सीट है वो इंटरचेंज की है और उसका थोड़ा सा स्थान बदल गया है, वो आगे की तरफ पहुंच गया है। Question number 140, select the figure in which the question figure is embedded. उस चित्र का चयन करें जिसमें प्रश्न आकृति एम्बेडेड है। अब जरा देखेंगे क्वेश्चंस को देखेंगे। इस टाइप के क्वेश्चन डियर स्टूडेंट्स आपके दिल्ली पुलिस में बहुत पूछे जाते हैं।
इस टाइप की पेपर कटिंग, फोल्डिंग, ये एम्बेडेड, एम्बेडेड फिगर्स, ये क्वेश्चंस आपके दिल्ली पुलिस में और एसएससी जीडी में भी काफी पूछे जाते हैं। तो बहुत इजी होते हैं, स्कोरिंग होता है, ये आपका स्कोरिंग पोर्शन होता है और कुछ नहीं। तो चलिए जरा क्रॉस, चलो सर्च कर लेते हैं हम। यहाँ पे ये ऊपर जाएगा तो हम इस तरीके से बना लेते हैं, इस तरीके से बना हुआ है, यस मैम। अब जरा ऑप्शंस देखेंगे, इसमें कहीं है क्रॉस, मतलब एक्स तो दिख रहा है बट प्रॉपर इस तरीके से नहीं बन रहा है, तो ये भी नहीं होगा, सॉरी, हो तो रहा है बट प्रॉपर नहीं बन रहा है, ये भी नहीं होगा। ये जरा देखेंगे ऑप्शन नंबर सी, इसमें एक्स ये बन रहा है और ये बन रहा है, इसमें प्रॉपर बन रहा है, इसमें बिल्कुल भी नहीं बन रहा है, यहाँ तक आके ड्रॉप कर दिया, ये यहाँ तक आके ड्रॉप कर दिया, तो ऑप्शन नंबर सी। उस विकल्प को चुनें जो कि अन्य तीन से अलग है। बिल्कुल स्टूडेंट्स देखिए, देखते ही पता चल रहा है कि यहाँ पे भी ट्रायंगल है, उसने आ, मतलब इंटू दिया हुआ है, इंटू का साइन दिया हुआ है, ट्रायंगल दिया हुआ है, एक पेंटागन शेप दी हुई है और प्लस दिया हुआ है। इसमें देखेंगे जरा, यहाँ पे उसने स्क्वायर दिया हुआ है, पेंटागन शेप भी है, प्लस भी है, इंटू भी है, ट्रायंगल है, इंटू है, पेंटागन शेप है। हाँ बोल सकते हैं कि इसका जो मतलब इधर उधर कर दिया है बट शेप को चेंज नहीं किया उसने। जरा देखेंगे डी में भी पेंटागन शेप है, प्लस है, इंटू है और ट्रायंगल है, बट यहाँ पे क्या है, उसने स्क्वायर दे दिया है, तो ये अलग हो गया, तो ऑप्शन नंबर बी। चलिए क्वेश्चन नंबर 142 की तरफ चलते हैं। 142 में क्या है, नीचे दी गई आकृति के समान पैटर्न का पालन करें, करने वाले विकल्प का चयन करें। ठीक है, ऐसे ही आकृति चुननी है हमें। जरा अब इसको देखेंगे, ये एक, ये एक शेप दी है, ये एक शेप दी है, ये एक शेप दी है और ये भी एक शेप है। उसने लाइक हम इसको फोल्ड कर देते हैं, हम इसको इस तरीके से फोल्ड किया हुआ था और ये ओपन किया तो ये दोनों साइड से बन गया। इसको हाफ किया, हाफ करें और उसको ओपन करें तो ये दोनों तरफ से बन गया, सेम एज सेम एज। तो ऐसी कोई शेप दिख रही है? अगर जरा हम इसको फोल्ड कर दें तो ये सेम एज नहीं बन रही है। देखिए यहाँ पे भी हाफ है, यहाँ पे भी हाफ सर्कल है, यहाँ पे भी हाफ सर्कल है, ऐसे ही यहाँ पे भी हाफ, मतलब एक स्क्वायर बन रहा है, बिल्कुल सेम बन रहा है। तो इसमें भी नहीं है, ऑप्शन ए में भी नहीं है, ऑप्शन बी में भी नहीं है, सर्कल दिया है बट यहाँ से उसने क्या, यहाँ से उसने इस सर्कल को हाफ कर दिया है, इसका एक पार्ट डाल दिया क्वार्टर। ठीक है, सर्कल का एक पार्ट क्वार्टर।
यहाँ पे बिल्कुल सेम है, इसको हाफ कर दिया तो ये वाली भी शेप सेम है, ये वाली भी शेप सेम है, बट इसमें ऐसा नहीं है। तो आप इसके अकॉर्डिंग क्या होने वाला है ma'am? Option number C is correct answer. Okay, question number 143 की तरफ चलते हैं। देखिए बिल्कुल देखते ही पता चल रहा क्वेश्चन में कुछ भी नहीं है। एक ट्रायंगल के अंदर स्क्वायर को बंद कर दिया है, उसके अंदर क्या है, इंटू का साइन है। फिर इसके अपोजिट कर दिया कि स्क्वायर को, स्क्वायर के अंदर एक ट्रायंगल को बंद कर दिया है, उसके अंदर क्या है, इंटू का साइन ले लिया। अब यहाँ पे क्या है, सर्कल के अंदर ट्रायंगल को बंद किया हुआ है, तो हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं, ट्रायंगल के अंदर सर्कल को बंद कर देंगे इस बार। यस मैम हो गया। और उसमें क्या प्लस का साइन ले लेंगे, ट्रायंगल के अंदर सर्कल को बंद कर देंगे। ऑप्शन नंबर डी, ट्रायंगल के अंदर सर्कल। ठीक है, हमें साइन भी देखना है, बट यहाँ पे क्या किया हुआ है, अपोजिट हो रहा है कि मैम यहाँ पे तो ट्रायंगल अपोजिट, इससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, हमें साइन भी तो देखना है। अगर मैं यहाँ पे आ, आप बोलेंगे कि मैम ऑप्शन नंबर ए भी हो सकता है कि ट्रायंगल के सर, अंदर सर्कल बंद है, बट यहाँ पे क्या क्या है, यहाँ पे इंटू का साइन है, बट यहाँ पे क्या है, प्लस का साइन लिया हुआ है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 144 की तरफ चलेंगे। इसमें भी कुछ नहीं है, इसकी नेक्स्ट शेप बतानी है हमें। जरा इसको देखेंगे कि इसको हमने किस टाइप से बनाया। अगर मैं इसको यहाँ से काट, मतलब यहाँ से काट के इसको पलट दूं यहाँ से, बच्चों ध्यान से देखना है, इसमें मैं कुछ आपको ना तो इसमें कोई न्यूमै-, मतलब कोई भी संख्या ऐड कर सकती हूँ ना ही माइनस कर, ये तो समझने नॉन वर्बल रीजनिंग है, ऐसे ही करनी पड़ेगी। तो अगर मैं इसको यहाँ से काट के यहाँ पे सेट कर दूं तो आप देखेंगे जरा ये वाली शेप बन जाएगी। ठीक है, अगर इसको देखेंगे आप, अगर इसको यहाँ से काट के यहाँ पे सेट करेंगे, ठीक है, तब इसको सेट करेंगे तो ऊपर तो ऐसे लाइन बनने वाली है और नीचे ये ट्रायंगल होने वाला है। तब इसको यहाँ से काट के ऊपर सेट करेंगे तो ऐसा कोई ऑप्शन में है, ये तो ऊपर की तरफ हो रहा है और नीचे से कटिंग हो रही है मैम, ये तो बिल्कुल नहीं होने वाला है। जरा इसमें देखेंगे ऊपर से बन गया ये इस तरीके से एकदम स्क्वायर बन गया और नीचे से उसकी ऐसी शेप आ गई, तो ऑप्शन नंबर सी ये तो बिल्कुल नहीं होने वाला है दोनों तरफ, दोनों तरफ से। ठीक है, और ये, ये तो इस तरीके से बना हुआ है तो ये भी नहीं होने वाला है। क्वेश्चन नंबर 145, उस वेन आरेख का चयन करें जो कि नीचे दिए गए वर्गों में सही ढंग से दर्शाता है। अविवाहित व्यक्ति हैं, बिजनेस लीडर्स हैं, पुरुष हैं। ठीक है, तो चलिए, जो अनमैरिड पर्सन है, जो अनमैरिड पर्सन है वो बिजनेस लीडर भी तो हो सकते हैं, और ऐसा नहीं है कि सभी बिजनेस लीडर अविवाहित हो सकते हैं, कुछ अविवाहित बिजनेस लीडर भी हो सकते हैं, कुछ बिजनेस लीडर पुरुष भी हो सकते हैं। ऐसा तो, ऐसा तो नहीं है कि बिजनेस लीडर पुरुष ही हो सकते हैं, कुछ फीमेल्स भी हो सकती हैं। तो इस अकॉर्डिंग ये तो ऑप्शन होगा ही नहीं बिल्कुल भी। सिर्फ एक ही इंसान के अंदर सब कुछ क्वालिटी नहीं हो सकती, तीनों अलग अलग भी नहीं है। तो कॉमन सेक्शन हमें ऑप्शन बी में दिख रहा है, तो option number B is correct answer. Question number 146 की तरफ चलते हैं। नीचे दी गई आकृति में त्रिभुज किसको, इसमें थोड़ी सी जरा और समकोण, यहाँ पे, यहाँ पे समकोण दिया हुआ है और यहाँ पे देखेंगे आप जरा क्या दिया हुआ है, रेक्टेंगल दिया हुआ है। तो आप किसकी तरफ जाएँगे, इंग्लिश की तरफ जाएँगे, ठीक है, तब इंग्लिश को करेक्ट मानेंगे। तो त्रिभुज किसको, आ, किसको दर्शाता है, जो ट्रायंगल है वो वेजिटेरियन प्रोडक्ट्स को दर्शाता है, शाकाहारी उत्पाद, उत्पादन, ठीक है। जो रेक्टेंगल है वो किसको दर्शा रहा है मैम, चॉकलेट्स को, ठीक है। और जो सॉरी, जो ट्रायंगल है वो, जो ट्रायंगल है ये किसको दर्शा रहा है, जो ट्रायंगल है when vegetarian products को, ठीक है। और जो सर्कल है वो किसको दर्शा रहा है, किसको दर्शा रहा है वो, represent products made in India, जो इंडिया में मेड हुए हों, मेड इन इंडिया, ठीक है। अब हमें यहाँ पे फॉलो करना है कि भारत द्वारा निर्मित शाकाहारी चॉकलेट का प्रतिनिधित्व, प्रतिनिधित्व करने वाले अक्षराक्ष का चयन करें, ठीक है। भारत द्वारा निर्मित, तो उसने क्या तीनों, select the letter that represent Indian made vegetarian या वेन चॉकलेट्स, तो उसने हमें तीनों का कॉमन सेक्शन पूछा है। इसकी जरा आप लैंग्वेज को समझेंगे स्टूडेंट्स, तो तीनों का कॉमन सेक्शन क्या है ma'am, A, option number A, ठीक है, आपकी स्क्रीन के सामने है। जरा नेक्स्ट आगे चलेंगे, क्वेश्चन नंबर 147 सेम है बिल्कुल, वेन डायग्राम का क्वेश्चन है, कुछ भी नहीं करना है इसमें भी। The Venn diagram, uh, given below show the number of members of a sports club. एक स्पोर्ट्स क्लब है ये पूरा, and the game, game they play, और इसमें गेम खेलते थे। ट्रायंगल रिप्रेजेंट बिलियर्ड्स, ये ट्रायंगल किसको रिप्रेजेंट करता है, बिलियर्ड्स को, ठीक है। रेक्टेंगल, रेक्टेंगल कौन से प्लेयर को रिप्रेजेंट करता है, स्क्वैश, ठीक है। एंड द सर्कल रिप्रेजेंट किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, ये गोल्फ के प्लेयर्स को रिप्रेजेंट करता है। What is the total number of all the players, तो कितने कितने मतलब टोटल टोटल प्लेयर कितने होंगे, तो जरा देखेंगे टोटल प्लेयर गोल्फ खेलने वाले, उसने हमसे पूछा है तो सभी खिलाड़ियों की कुल संख्या कितनी होगी। सभी खिलाड़ी जरा काउंट करेंगे, कुछ नहीं करना, इन सभी को काउंट करके लिख देना है। बारह पांच सत्रह फोर सिक्स एट थ्री, बारह पांच सत्रह फोर सिक्स थ्री और एट। आपको इनको ऐड कर, करना है और तब आप इनको ऐड करेंगे तो आपका ऑप्शन नंबर बी होने वाला है 55, ऑप्शन नंबर बी। कुछ नहीं, उसने टोटल प्लेयर्स पूछा। अब इसमें कुछ कॉमन सेक्शन वाले भी हैं, जैसे कि देखेंगे आप फाइव फाइव ऐसे प्लेयर्स हैं जो बिलियर्ड्स और गोल्फ खेलते हैं, थ्री ऐसे प्लेयर हैं जो स्क्वैश खेलते हैं और बिलियर्ड्स खेलते हैं, और सिक्स ऐसे प्लेयर हैं जो गोल्फ और बिलियर्ड्स, और फोर ऐसे हैं जो गोल्फ भी खेलते हैं, बिलियर्ड्स भी खेलते हैं, स्क्वैश भी खेलते हैं। क्वेश्चन नंबर 148, 148 की तरफ चलेंगे। इसमें क्या बताना है, ट्रायंगल्स काउंट करके बताने हैं हमें कि इस फिगर में कितने ट्रायंगल हैं। तो आप इसमें कुछ नहीं करना है, इसमें इनको काउंट कर लेना है, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, और इसकी टू से मल्टीप्लाई कर देनी है स्टूडेंट्स, और कुछ नहीं। और एक ट्रायंगल ये रहा, आप इसको ऐड कर देंगे प्लस वन, तो कितना होगा थर्टीन। ऑप्शन नंबर सी आपकी स्क्रीन के सामने है, कुछ नहीं है। शेप शेप्स आपको बताएंगे कि किस तरीके से काउंटिंग ऑफ फिगर्स, किस तरीके से हमें ट्रायंगल्स काउंट करने होते हैं, किस तरीके से स्क्वायर्स स्क्वायर्स काउंट करने होते हैं। तो पूरा एक सेशन लेके आएंगे, उसमें बताएंगे कमांडो सीरीज में, ठीक है, देखना ना भूलेगा। Select the correct water image बतानी है हमें इसमें, ठीक है, वाटर इमेज। अब जरा इसमें देखेंगे आप, इसका एक ही, इसकी एक, इसको एक ही तरीके से कर सकते हैं। जो पास वाली चीज है उसको हमें हम हमेशा पास में लिखेंगे, ठीक है। तो इसके यहाँ पे ये कॉर्नर इसका फील्ड है, ठीक है, ब्लैक कलर से। सभी ऑप्शंस में यहाँ से <clears throat> इस तरीके से, ये तो सभी एक जैसा दिख रहा है, अंदर का, अंदर की शेप सभी की एक जैसी दिख रही है, बट आप ऑप्शन में देखेंगे कि सिर्फ यही चेंजमेंट है। जो इसकी पास वाली चीज है वो बिल्कुल हम इसको पास में ही लिखने वाले हैं। तब हम इसकी वाटर इमेज बनाएंगे, वाटर इमेज बनाएंगे तो वो मिरर इमेज इस तरफ बनती है और वाटर इमेज इस तरफ बनती है, ठीक है। तो इस तरफ बनेगी तो इसके पास ये वाला जो इसका फील्ड है, यहाँ से ब्लैक ब्लैक इसको शेडो किया हुआ है, ब्लैक ब्लैक शेड से किया हुआ है, तो बिल्कुल यहीं पे आने वाला है। इसमें देखिए यहाँ पे आएगा और ये वाला यहाँ पर आएगा, ये यहाँ पर आने वाला है और ये बिल्कुल इसके नीचे आने वाला है। तो ऑप्शन ए में ऐसा है, यस मैम है ऐसा, और बी में, लेकिन बी ये ऑप्शन ए ए हो रखे हैं, अच्छा ये हिंदी में और ये इंग्लिश में, सॉरी, ठीक है। तो जरा देखेंगे, ये सेम है, ये इसके पास में ही होगा मैम, ऑप्शन नंबर ए। जरा बी में देखेंगे, यहाँ से ये ब्लैंक, ये सिर्फ इसको ग्रे कलर से, ये तो पूरा ही ब्लैक कर दिया है, और और दोनों ये यहाँ से एक जैसे नहीं होंगे, तो option number A is correct answer, ठीक है। वाटर इमेज नीचे की तरफ बनती है और मिरर इमेज साइड की तरफ बनती है। तो आपकी स्क्रीन के में सारे क्वेश्चंस थे, प्रीवियस ईयर मैंने आपको दिखाया कैसा था। सेशन अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you all students. सारे क्वेश्चन समझ में ना आए, बहुत इजी वे में बताएं, दोबारा दोबारा देखिएगा।